Assalamu alaikum dear students. Today I will discuss plays and prose of the Puritan age. Before starting my video, please like my video and subscribe my channel. आज का मेरा लेक्चर जो है वो है प्यूरिटन एज के टाइम पर जो प्लेज लिखे गए, जो prose लिखे गए, वो सब हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले Jacobean एंड Caroline प्लेज, यानी इस टाइम पर कौन से प्लेज लिखे गए। जब जेम्स फर्स्ट और चार्ल्स फर्स्ट का रेन चल रहा था तो तब कौन कौन से प्लेज लिखे गए। तो इसमें इम्पोर्टेंस हम प्ले राइट की बात करेंगे और उनकी प्लेस की बात करेंगे। एलिजाबेथ एज में जैसे हमने देखा कि बहुत ज़्यादा drama जो है वो पॉपुलर हो रहे थे, बहुत ज़्यादा प्लेज लिखे गए और बहुत फेमस फेमस ड्रामाटिस्ट थे, जैसे कि विलियम शेक्सपियर। विलियम शेक्सपियर के डेथ के बाद प्लेज जो है वो डिक्लाइन होना स्टार्ट हो गए, यानी drama जो है वो डिक्लाइन होना स्टार्ट हो गया चार्ल्स फर्स्ट और जेम्स फर्स्ट। इस टाइम पर प्योटनिज्म जैसे चल रहा था तो वहाँ रिलीजियस वर्क पर ज़्यादा बिलीव किया जाता था, यानी रिलीजियस वर्क ज़्यादा लिखे गए। थिएटर जो है वो क्लोज़ हो गए थे, जैसे 1642 में टोटली थिएटर जो है वो क्लोज़ हो गए थे, यानी बिल्कुल बंद हो गए थे, जिसको नेचुरल डेथ भी कहा जाता है, यानी ये नेचुरल मौत मर गए थे, क्योंकि प्योटन प्योटनिज्म जो मूवमेंट चली थी ना उसमें इन सबको थिएटर्स वगैरह, प्लेज वगैरह, इन सबको अच्छा नहीं समझा जाता था। चर्च वगैरह ज़्यादा हो गए थे, उनकी जो है वो पोप्स वगैरह रूल ओवर करने लग गए, तो ये सब इस सबसे जो है जो प्लेज थिएटर थे वो बंद हो गए। सो, इस टाइम पर जो है वो फिर भी प्लेज लिखे गए, कुछ ना कुछ जो है वर्क इस टाइम पर drama में लिखा गया। इस टाइम का मोस्ट फेमस जो हमारे पास प्ले राइटर हैं जॉन मार्स्टन। जॉन मार्स्टन ने 1574 से 1634 तक इसका जो है वो टाइम पीरियड चल रहा है। ये इसने वियोलेंट एंड एक्स्ट्रावेजेंट स्टाइल जो है यूज़ किया, इसने मेलो drama जो है वो लिखे। इसका फेमस drama हमारे पास है Antonia and Melidia, Antonia's Revenge, Eastward Ho, the Mal the Malcontent, the Dust Courtesan. इसका फेमस प्लेज हैं किसके? जॉन मार्स्टन के। इसका जो हमारे पास फेमस प्ले एस्टवर्ड होय है, ये एक एडमायरेबल कॉमेडी ऑफ मैनर है, जिसमें ये रियलिस्टिक लाइफ यानी ट्रेड्समैन की रियलिस्टिक लाइफ के बारे में बात कर रहा है। कौन से प्ले में? इसका ये जो प्ले एस्टवर्ड होय है इसमें ये ट्रेड्समैन के रियलिस्टिक लाइफ के बारे में बात करता है। सेकंड हमारे पास है Thomas Dekker, is also one of the most famous play writer. इसने बहुत ज़्यादा वर्क लिखा, जैसे कि इसका फेमस वर्क है, फेमस प्ले है the Shoemakers of the Holiday, the Honest, और ये इसका फेमस वर्क है किसका? थॉमस डेकर का। इसकी खसूसियात थॉमस डेकर के मैं वर्क की थोड़ी आपको characteristics बता दूं कि इसका वर्क बहुत ज़्यादा फेमस इसलिए भी हुआ कि इसका इसके प्ले जो है वो पोजेस करते थे ग्रेस एंड फ्रेशनेस। इवन कि जो बेन जॉनसन हैं, जो कि ग्रेट ड्रामाटिस्ट हैं Ben Jonson, famous Ben बेन जॉनसन, उसके वर्क में भी वो ग्रेस और फ्रेशनेस नहीं होती थी जो कि थॉमस डेकर के वर्क्स में होती थी। तो ये जो है इसने फेमस ये वर्क लिखे। देन हमारे पास है, देन हमारे पास है थॉमस हैवुड। ये भी फेमस प्ले राइटर थे प्योटन टाइम के, यानी प्योटन एज के फेमस प्ले राइटर हैं। और इसकी रिजेम्बलेंस, ये थोड़ा थोड़ा रिजेंबल करता है किसके साथ, थॉमस डेकर के साथ इसके वर्क रिजेंबल, रिजेंबल करते हैं। ये जेंटलनेस था और गुड टेम्पर, इसने अपने, यानी ये गुड टेम्पर था और इसने काफ़ी प्लेज लिखे। इसने लिखे total two hundred and twenty plays, two hundred and twenty plays Thomas Dekker ने लिखे और इसके ओनली ट्वेंटी फोर जो हैं वो एक्सटेंड हुए हैं प्लेज। और इसकी जो मेनली प्लेज होते थे ना, उसमें ये थीम रखता था, ये कह लें इसके प्लेज डील करते थे life of the cities, cities life के साथ जो है वो डील करते थे। इसका most famous play the Four Pretences of London with the Conquest of Jerusalem, ये फेमस प्लेज हैं थॉमस हैवुड के। इसी तरीके से इसने और भी फेमस प्ले लिखे, एडवर्ड सिक्स लिखा इसने, the Troubles of Queen Elizabeth लिखा, the Fair Maid of Exchange लिखा, Fair Maid of the West लिखा। इस तरह के बहुत सारे इसने वर्क लिखे। जैसे कि मोस्ट फेमस इसने एक और वर्क जो है वो लिखा, a women killed with a kindness, ये इसका बहुत फेमस और बहुत पॉपुलर ये वर्क है, women killed with a kindness. ये एक डोमेस्टिक ट्रेजेडी जो है बताता है इस प्ले में, और ये एक सिंपल फॉर्म में ये लिखा गया है, ठीक है, जिसमें ये gentle picture of happy home destroy by the wife treachery, कि इसमें कह लें इसने आ, क्या हमें बताया, ये एक जैसे कि मैंने पहले बताया कि डोमेस्टिक ट्रेजेडी और सिंपल फॉर्म में लिखा गया, इसमें पिक्चर दिखाई जाती है कि हैप्पी होम की जिसमें औरत की वजह से वो घर तबाह होता है। इस तरह की जो है इसने ट्रेजेडीज़ लिखी। The English Travellers is also most famous work of Thomas Heywood, इसका बहुत फेमस वर्क है। देन हमारे पास है थॉमस मिडल्टन। थॉमस मिडल्टन का भी ग्रेट नेम है इस टाइम Jacobean और Caroline पीरियड प्लेज में इसका जो है फेमस नेम है। और इसमें ये क्रिटिसाइज़, ये अपने वर्क में ज़्यादातर क्रिटिसाइज़ करते हैं ridiculed their follies, Ben Jonson, Ben Jonson's के फॉलीज़ और उसका जो रिडिकुलेट बिहेवियर था उस पर मिडल्टन जो है वो अपना मिडल्टन जो है उसे क्रिटिसाइज़ करता है। और इसने ज़्यादातर सिटी ऑफ लंदन के बारे में लिखा है। किसने? थॉमस मिडल्टन ने अपने वर्क में सिटी ऑफ लंदन को के बारे में ज़्यादा लिखा है। और इसके फेमस वर्क जो है हमारे पास, जैसे कि a trick to catch the old one, a mad world, my master, the Spanish gypsy, इस तरह के फेमस वर्क जो है मिडल्टन ने लिखे। इसके अलावा भी इसने काफ़ी वर्क लिखे, अ चेस्ट मैड हो गया, और इसके अलावा your five glands हो गए, इस तरह के काफ़ी वर्क्स मिडल्टन ने अपने वर्क में लिखे। देन हमारे पास हैं Cyril Tourneur famous writer of the of this Cyril Tourneur ने मोस्टली मेलोड्रामाज लिखे जिसमें uh, ये जो क्राइम्स और टॉर्चर के बारे में ज़्यादा बात करता है, ठीक है? इसके जितने भी वर्क्स हैं, इसने क्राइम्स और टॉर्चर के बारे में लिखे हैं। और इसके दो फेमस drama जो है वो कौन से हैं? The revenge tragedies और the Athens tragedies a famous work of Cyril Tourneur. और इसमें ये क्लियर और रैपिड स्टाइल यूज़ करता है। ठीक है? यानी इसमें ड्रामेटिक इफ़ेक्ट ये डालता है और इसका वर्क ज़्यादातर जैसे कि मैंने पहले बताया, इसके वर्क किसके बारे में क्राइम्स और टॉर्चर की बात ज़्यादा की होती है इसके वर्क में। Then हमारे पास है मोस्ट फेमस इस टाइम पीरियड्स के इस टाइम पीरियड के most famous writers John Webster. John Webster का नेम जो है वो आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा। ये इस टाइम के मोस्ट फेमस जो हैं जॉन वेबस्टर प्ले राइट हैं। इसने जो है वो काफ़ी प्लेज लिखे और दूसरों के कोलेब्रेशन में भी इसने काफ़ी प्लेज लिखे, यानी दूसरों के साथ कोलेब्रेट करके। और इसका मोस्ट फेमस वर्क है the white devil, ठीक है, white devil, Vittoria Colonna, the Duchess of Malfi, it's a famous work of John Webster's. और इसमें ये क्राइम्स ऑफ इटालियन ब्यूटी जो है, जो इसका वर्क है ना ये विटोरिया कॉम्बनो, इसमें ये डिस्कस करता है, मोस्ट फैंटेस्टिक मैनर में ये डिस्कस करता है वर्क को। और जो इसका डचेज ऑफ माल्फी वर्क है, ये इसका work Duchess of Malfi, Duchess of Malfi जो है ये एक ट्रेजेडी है, ठीक है, जिसमें यंग विड वो डचेज जो कि पागल हो जाते हैं और बाद में उसकी डेथ भी हो जाती है, दो ब्रदर की डेथ होती है। तो इस तरह की स्टोरी जो है डचेज ऑफ माल्फी में है। और इसके बाद हमारे पास हैं जॉन फ्लेचर्स टाइम के और फ्रांसिस ब्योमोंट। जॉन फ्लेचर कौन थे? इन्होंने फ्रांसिस ब्योमोंट के कोलैबोरेशन में बहुत ज़्यादा वर्क लिखा। इसने कुछ प्लेज जो हैं इसके बहुत ज़्यादा फेमस हो गए, इसने काम बहुत लिखा लेकिन इसके कुछ प्लेज ही फेमस हुए। और इसने फ्रांसिस ब्योमोंट के साथ जो है कि कोलैबोरेशन में ये वर्क लिखे हैं, the scornful lady, the night of the burning pastels, a king and no king. ये किसके कोलैबोरेशन में इसने लिखे हैं? फ्रांसिस ब्योमोंट के कोलैबोरेशन में जॉन फ्लेचर ने ये वर्क लिखा है। इसके अलावा इसने अपने जो वर्क लिखा the tragedy of Bonduca, the loyal subject, अपना वर्क मीन्स के अलोन जो खुद इसने वर्क लिखा है, तो इसके ये वर्क है the tragedy of Bonduca, the loyal subject, the humorous lieutenant, इस तरह के वर्क जो है इसने, द वाइल्ड गूज चेज, ये इसके कॉमेडीज़ हैं फ्लेचर के, ये इसने लिखा।
Then हमारे पास हैं फिलिप मैसेंजर। फिलिप मैसेंजर जो हैं उनने ट्रेजिडीज़ लिखी और इन्होंने फ्लेचर के कोलैबोरेशन में भी कुछ वर्क लिखा और इसके जो वर्क हैं वो इंटेलेक्चुअलिज्म से कंबाइंड हैं, ठीक है। और मैसेंजर जो है वो डोमिनेट डोमिनेंट था किसके बाद, फ्लेचर के बाद यही जो है इस टाइम का प्योरिटनिज्म एज का डोमिनेंट रहा। इसके अलावा इसने थर्टी सेवन प्लेज लिखे जिसमें एटीन ही एक्सटेंट रहे हैं, ठीक। इसकी जो कॉमेडीज़ हैं उसमें हमें एग्जिग्रेशन जो है वो मिलता है और इसने ट्रेजिडीज़ में, इसकी ट्रेजिडीज़ में हमें जो है वो रोमांटिक भी थोड़ा नज़र आता है, ठीक है। रोमांटिसिज्म को भी इसने लिया लिया है। इसके अलावा इसके जो मोस्ट फेमस वर्क हैं, ट्रेजिडीज़ हैं, वो क्या है, थैरी थियो Theodot, the False One, the Little French Liar and the New One to Pay Old Debts, the Man of Honour. It's a famous work of Philip Massinger. A New Way to Pay Old Debt, ये इसकी बेस्ट कॉमेडी है। कौन सी? A New Way to Pay Old Debts, ये बेस्ट कॉमेडी है किसकी? फिलिप मैसेंजर की। इसके अलावा भी इसने वर्क लिखा है, सीरियस प्ले भी इसने लिखे हैं। वो कौन से हैं? The unnatural combat जैसे हो गया, the man of honour हो गया, the bound man हो गया, the Roman actor हो गया, the picture हो गया। इस तरह के इसने जो है वो सीरियस प्लेस भी लिखे हैं। इसके बाद हमारे पास है जॉन फॉर्ड, ये भी कंटेम्प्रोरी थे मैसेंजर के और इसने इसके ट्रू पॉइंट हैं। इसके अलावा ये fatalist, melancholy and gloomy person है, ठीक है। हिस्टोरिकल प्लेज इसने हिस्टोरिकल प्लेज भी लिखे हैं, कुछ ट्रेजिडीज कॉमेडीज़ भी लिखी हैं और इसके फेमस वर्क हिस्टोरिकल प्ले जो है वो पार्किन वारबैक है। और इसके अलावा इसने the Lovers Melancholy, the Broken Hearts, Love Sacrifice जैसे वर्क भी लिखे हैं। और इसकी जो, इसका जो स्टाइल था वो हैंडलिंग ऑफ इमोशंस, यानी इसका वर्क जो है वो या जो स्टाइल था वो ग्रेस था, ठीक है। और इसके वर्क जो लव सेक्रीफाइस है ये क्या शो करता है, इसका skillful handling of emotion show करता है। इसके अलावा इसने सफरिंग भी अपने वर्क में जो है आ, कह लें सफरिंग के बारे में भी इसने वर्क लिखा है। सफरिंग मीन्स के इसका जो एटीट्यूड था और जो इसके वर्क था वो क्या है, डिपिक्टिंग सफरिंग उसमें इसने लिया। इसके अलावा ये हाई प्लेस आर्टिस्ट भी थे। इसके बाद हमारे पास है जेम्स शेरली, जो कि इस टाइम के लास्ट ड्रामाटिस्ट हैं प्योरिटनिज्म के। और इसने भी और इसे लैम्ब ने इसके बारे में क्या कहा है, the last of the of a great race.
लैम ने इसको क्या कहा? जेम्स शेरले को कहा है the last of a great race. So ये एक प्रोफाइलिक राइटर भी हैं, कोई ओरिजिनलिटी शो नहीं करते। इसके बेस्ट कॉमेडीज़ हैं the traitor, the cardinal, ये बेस्ट कॉमेडीज़ हैं किसकी? The wedding हो गया, चेंज हो गया, चेंज भी इसका वर्क है, कॉमेडी है। The lady of pleasure हो गया, ये इसके बेस्ट कॉमेडीज़ हैं। द गमेस्टर भी हो गया, ये भी इसके बेस्ट कॉमेडीज़ हैं। इसके अलावा ये रियलिस्टिकली रिप्रेजेंट्स कंटेम्प्रोरी मैनर्स को रियलिस्टिकली रिप्रेजेंट करता है। इसके अलावा इसने ट्रेजिक कॉमेडीज़ भी लिखी हैं और जैसे कि यंग एडमायरल, ये इसकी ट्रेजिक कॉमेडीज़ हैं। The opportunity, ये इसका ट्रेजिक कॉमेडी है। इसके अलावा इसने ट्रेडिशन को भी कंटिन्यू रखा। सो, ये थे मोस्ट फेमस प्योटन एज के, यानी Jacobean एंड कैरोलिन एज के मोस्ट फेमस प्ले राइटर। अब हम बात करते हैं Jacobean and Caroline prose writer की, यानी Jacobean और कैरोलिन एज में prose राइटर, यानी prose भी लिखा गया, वो prose राइटर कौन कौन से हैं वो हम डिस्कस करते हैं। जब हम बात करते हैं इस एज के prose राइटर की, तो सबसे पहले हमारे माइंड में जो बात आती है, जो राइटर आता है वो होता है Francis Bacon. Francis Bacon is the most famous prose writer of the Jacobean and Caroline period. ये एलिजाबेथ पीरियड में भी इसकी बर्थ थी, लेकिन उस टाइम पर इसको इतना सराहा नहीं गया, मतलब इसका वर्क इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुआ और इसको इतनी ज़्यादा अहमियत जो है उस टाइम पर एलिजाबेथ एज में नहीं मिली। Jacobean पीरियड में इसका वर्क बहुत ज़्यादा फेमस हुआ और ये लॉयर भी थे, फ्रांसिस बेकन एक लॉयर भी थे। बेन जॉनसन कहते हैं फ्रांसिस बेकन फ्रांसिस बेकन के बारे में कि no man ever cuffed or turn aside from him without a loss. इस तरह की जो लाइंस होती हैं ये प्रिपेयर किया करें। No man ever cuffed or turn aside from him without a loss, ये किसने लिखा? बेन जॉनसन ने फ्रांसिस बेकन के बारे में ये लाइन लिखी है। इसके अलावा ये एज अ prose राइटर ये एफोरिस्टिक स्टाइल का मास्टर था, तो आपने ये भी याद रखना है किस स्टाइल का मास्टर था, एफोरिस्टिक स्टाइल का मास्टर था। इसके अलावा इसका स्टाइल जो है वो क्लियर लूसिड था, मतलब क्लियर ये लिखता था। इसके अलावा जो है ये रिदम वगैरह का यूज़ भी करता, मतलब इसमें सॉरी इसके रिदम इसके वर्क में स्पेशियसनेस और ईज़ की कमी होती थी, ठीक है। तो इसके बाद इसके ने बहुत ज़्यादा, और ये फादर ऑफ इसको प्रो ऐसे भी कहा जाता है। फादर ऑफ ऐसे कौन है? फ्रांसिस बेकन है। इसने बहुत ज़्यादा फेमस ऐसे लिखी और इसके फेमस वर्क में हेनरी सेवन इसने एक वर्क लिखा, the advancement of learning, of truth, marriage and single life, of revenge, of great plays, इस तरह के बहुत ज़्यादा वर्क फ्रांसिस बेकन ने लिखे हैं।
फ्रांसिस बेकन इस टाइम के डोमिनेंट prose राइटर थे। किस टाइम के? Jacobean एंड Caroline as के। Jacobean एज में इसका वर्क जो है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ। इसके बाद हमारे पास सेकंड prose राइटर हैं रॉबर्ट बर्टन, और इसका ड्यूरेशन चला 1577 से 1640 तक। और रॉबर्ट बर्टन जो है वो अपने work the anatomy of melancholy के लिए जाने जाते हैं, यानी इनकी जो है वो द इनकी कह लें इसको जो फेमस या पॉपुलैरिटी मिली वो किस वर्क से मिली? The anatomy of मेलनकली की वजह से रॉबर्ट बर्न को। इसके अलावा और ये बुक जो है ये इंग्लिश लैंग्वेज में है और इसने ह्यूमन मेलनकली को एनालाइज किया और इसके इफ़ेक्ट और इसने इसके क्योर भी बताए, ठीक है। यानी ह्यूमन मेलनकली के बा, के बारे में बात की, उसके असरात बताए और उसके इलाज बताया। और इस ये बुक जो है ये इल्स के साथ डील करती है। इसके बाद हमारे पास मोर मोस्ट प्रोमिनेंट जो राइटर हैं, prose राइटर हैं इस टाइम के बाद sir Thomas Browne, most famous prose writer. इनका ड्यूरेशन चला 1605 से 1682 तक। इसने जो है डिफरेंट कैटेगरी से ये बिलोंग करता है और इसने मैनर ऑफ राइटिंग, इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्सटेंस था इसके वर्क में, कौन सा? मैनर ऑफ राइटिंग। और इसके अलावा ये फर्स्ट डिलिबरेट स्टाइलिस्ट थे इंग्लिश लैंग्वेज के। और इसका फेमस वर्क है हमारे पास रिलीजियो मेडिसी, ये फेमस वर्क था सर थॉमस ब्राउन का। हाइड्रो हाइड्रोटेफिया, the urn burial, ये फेमस वर्क थे थॉमस ब्राउन के। ये ग्रेट आर्टिस्ट भी थे, थिंकर भी थे और इसकी जो वर्क था वो poetic in richness of language, ठीक है, ऑलमोस्ट पोइटिक होता था। और इसके अलावा इस टाइम पीरियड के जो most famous play sorry prose writer हैं वो हैं जेरमी टेलर, जिसका ड्यूरेशन चला 1613 से 1670 1667 तक। और ये बिशप थे और इसको लिटरेरी सरमन्स की वजह से बहुत ज़्यादा फेमस मिली। और इसके अलावा सॉरी पॉपुलेशन, इसकी पॉपुलैरिटी जो है वो किसकी वजह से थी? सरमन्स की वजह से, लिटरेरी सरमन्स की वजह से। Gentle charms of his language, और इसके वर्क जो थे वो richness of his images, images को बहुत ज़्यादा लेता था। इसके अलावा इसका जो है वो वर्क फेमस वर्क है होली लिविंग और होली डाइंग, यानी ये रिलीजियस बंदा था और रिलीजन पर लिखना ही पसंद करता था। इसके बाद इस टाइम के जो है वो लास्ट प्रो prose राइटर हैं अर्ल ऑफ कैलेंड्रन, जो कि most pro famous prose writer हैं। इसने फेमस वर्क लिखा the history of rebellion, civil wars in England, इस तरह के फेमस वर्क लिखे कैलेंडर ने। और ये अपने वर्क टाइम का बहुत ही मोस्ट फेमस कह लें prose राइटर था और इसका ड्यूरेशन जो है वो 1609 से 1674 तक चला। इसके अलावा ये राइटर्स जो है वो ऑफेंसिव नहीं था, ठीक है? जैसे कि और राइटर्स ऑफेंसिव होते हैं, ये ऑफेंसिव नहीं था। तो ये इस टाइम के prose राइटर थे जो कि हमने डिस्कस किए। इस टाइम की characteristics यानी प्योटनिज्म की, प्योटन एज की characteristics जो है वो कौन सी characteristics थी इस टाइम पर, इस टाइम्स की characteristics जो हम डिस्कस करते हैं। रिलीजियस इन्फ्लुएंस, जो पोइट प्योटन वैल्यूज़ थी वो किससे इन्फ्लुएंस थी? लिटरेचर से। और यानी इन शॉर्ट कि इस टाइम पर लिटरेचर जो है वो रिलीजियस लिटरेचर लिखा जाता था, मॉरल और रिलीजस थीम ली जाती थी इस टाइम पर। जो राइटर्स है वो उनका फोकस क्या होता था, गुड और इवल के दरमियान स्ट्रगल पर वो लिखते थे, यानी गुड और इवल के बारे में लिखते थे। इसके बाद हमारे पास सेकंड characteristics इसका है plain style. Puritan writing style जो है बहुत सिंपल था, डायरेक्ट था और क्लियरिटी के साथ ये लिखते थे। इसके बाद है डिवाइन प्रोविडेंस। प्योटन्स बिलीव करते थे God's interventions in humans affairs and this concept frequently appeared in literature. इनका जितना भी लिटरेचर है उसमें इसका डिवाइन प्रोविडेंस जो है वो हमें क्लियरली नज़र आता है सब राइटर्स के वर्क में। मॉरल इंस्ट्रक्शंस, लिटरेरी वर्क्स जो हैं उसको एज अ मॉरल गाइड लिया जाता है और ये रीडर को इंस्ट्रक्ट करते हैं और सिन के बारे में बात की जाती है। यानी इसमें ओवरऑल जितना भी इनका कह लें लिटरेचर हमने पढ़ा है उसमें तकरीबन सबके वर्क जो है वो किस पर रिलीजियस बेस्ड रखे गए हैं। उसमें थीम्स रिलीजन का लिया गया है, गुड इवल के बारे में बात की गई है, मॉरल के बारे में बात की गई, मोरालिटी के बारे में बात की गई, सिन के बारे में, इस तरह के वर्क जो है वो लिखे गए हैं। इसके बाद एलेगरी, एलेगरिकल एलिमेंट जो है बहुत ज़्यादा कॉमन है, यानी टू मीनिंग वाला, सरफेस मीनिंग और हिडन मीनिंग। इस तरह करेक्टर जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं मॉरल और स्पिरिचुअल कंसेप्ट, जैसे कि जॉन बनियान का वर्क द पिलग्रिम्स प्रोग्रेस, ये भी एक जो है मॉरल वर्क है। तो ये थे इस टाइम के characteristics प्योटन प्योटनिज्म एज की। आज के वीडियो में हमने जो है वो डिस्कस किया कौन सा prose राइटर कौन से थे, कौन कौन से prose जो है वो लिखे गए इस टाइम पर, इस टाइम के फेमस प्ले राइटर कौन से थे और इस टाइम की characteristics. I hope आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। Thanks for watching my video. Please like, subscribe and share my videos.